अस्सलाम प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, हमारे हिंदी मज़मून का सबक नंबर दस, उलझन। उसे हम पढ़ेंगे, समझेंगे। पढ़ो, समझो और दोहराओ। रमा कई दिनों से परेशान सी लग रही थी। माँ से उसकी ये उलझन छिपी नहीं थी। रात में रमा खाना खाकर पढ़ने की बजाय अपने पलंग पर लेटी छत देख रही थी। बेटी के पास बैठते हुए माँ ने पूछा, बेटा, कई दिनों से देख रही हूँ कि तुम कुछ परेशान हो, क्या बात है? माँ, हम लोग परीक्षा के बाद हमेशा कहीं न कहीं घूमने जाते हैं, उसमें बहुत पैसा खर्च होता है ना? कितना होता होगा? हिचकते हुए रमा ने पूछा। माँ के अंधरों पर मुस्कान तैर गई। तो तुम खर्च को लेकर परेशान हो? रमा बोली, नहीं माँ, हम लोग इस बार अगर कहीं ना जाए तो क्या वो पैसे मुझे मिल सकता है? तुम्हें इतने पैसों की क्या ज़रूरत आ पड़ी? माँ की आवाज़ में आश्चर्य था। माँ, सुलक्षणा की माँ की तबीयत ठीक नहीं है। डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए कहा है। आपको मालूम है कि बड़ा परिवार होने के कारण उनका खर्च पूरा नहीं पड़ता। गरीबी के कारण वे इलाज नहीं करा सकते। मैं सोच रही थी कि ये पैसे उनके काम आ जाएंगे, रमा बोली। माँ ने कहा, बहुत सारे डॉक्टर पापा के मित्र हैं। तुम कल ही सुलक्षणा से कहना कि वे अपनी माँ को लेकर आ जाए, उनका इलाज हम लोग करवाएंगे। सच माँ, तुम कितनी अच्छी हो। रमा की आंखों में खुशी की छलक उठी थी। रमा के माथे को चूमती हुई माँ बोली, मेरी बेटी सबसे अच्छी है क्योंकि उसका दिल दूसरों की तकलीफ से दुखी होता है। सुनकर रमा का मन खिल उठा। लेखिका नीलम राकेश।